गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की इस इकोलॉजी की क्लास में हम बात करेंगे बायोटिक इंटरेक्शन अर्थात जैविक पारस्परिक क्रिया की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस अर्थ पर सभी जो जीव जंतु हैं या जो जीवधारी हैं वो सभी साथ-साथ रहते हैं और साथ-साथ रहने से जो है इकोसिस्टम का जो निर्माण है वो होता है। अब ऐसे में जब ये सभी जीव एक साथ रहते हैं तो ये आपस में एक दूसरे के ऊपर निर्भर रहते हैं, क्योंकि ये तो आप जानते ही हैं कि कोई भी जो जीव है वो स्वतंत्र रूप से अपना अस्तित्व प्रदर्शित नहीं कर सकता। अकेला जीवन जो है वो जीने में असक्षम होता है और प्रकृति जो है वो इन्हीं सब जीव जंतुओं और पेड़ पौधों के होने से निर्मित होती है। तो ऐसे में जब ये सजीव जो हैं वो आपस में एक दूसरे को प्रभावित करते हैं जब साथ-साथ रहते हैं तो, और साथ में ये भी जो मिलकर के इन्वायरमेंट को प्रभावित करते हैं, और इन सभी चीज़ों को हम कंबाइंड मैनर में कहते हैं बायोटिक फैक्टर, या दूसरे शब्दों में हम कहें तो बायोटिक फैक्टर का जो मतलब है इकोलॉजी के संदर्भ में वो जैविक कारकों से है, अर्थात जो ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो किस तरीके से क्रियाएँ करते हैं इस वातावरण के साथ में और आपस में, उन सबका जो योग है वो एक तरीके से कहें कि बायोटिक फैक्टर्स कहा जाता है उनको। अब इन बायोटिक फैक्टर के अंतर्गत हम यदि कहें कि इन पेड़ पौधों और जीव जंतुओं के बीच में किस तरीके से इस जीवन को जीने के लिए जो क्रियाएँ होती हैं उनको ही हम नाम देते हैं बायोटिक इंटरेक्शन। हालाँकि अलग-अलग साइंटिस्ट ने इनको जो है अलग-अलग नाम दिए हैं, जैसे कि किसी ने इनको एक्शन या क्रिया कहा है तो किसी ने रिएक्शन या प्रतिक्रिया कहा है, और किसी अन्य ने जो है इनको इंटरेक्शन नाम दिया है। तो ये जो इंटरेक्शन है ये हमें देखने को मिलती हैं इन सजीवों के मध्य, इन जीवधारियों के मध्य में, और इन इंटरेक्शन या जो पारस्परिक क्रियाएँ हैं ये ही इनके बीच में कहें कि एक तरीके से संबंधों का निर्माण करती हैं या रिलेशनशिप का निर्माण करती हैं। अब ये जो रिलेशनशिप हैं ये भी दो प्रकार के हो सकते हैं। एक तो इंटर स्पेसिफिक रिलेशनशिप, जो कि दो अलग-अलग जो है प्रजाति के पौधे या जंतुओं के बीच में देखने को मिलते हैं और दूसरे जो होते हैं जिनको हम कहते हैं इंट्रा स्पेसिफिक रिलेशनशिप, तो इंट्रा वाले जो हैं वो हमें देखने को मिलेंगे एक ही स्पीसीज के पौधे या जंतुओं के बीच में देखने को मिलते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं कि इन Biotic Interactions के संबंध में जो एक सिम्बायोसिस शब्द है, उस शब्द का जो कह सकते हैं कि एक तरीके से प्रयोग है या जो शब्द दिया है वो डी बेरी ने दिया है। और सहजीविता का अर्थ जो है आप देख सकते हैं, उसका मतलब ये होता है कि किस तरीके से जो है सजीव जो हैं वो साथ-साथ जीते हैं। तो डी बेरी ने जो इस शब्द को दिया है वो इसी संदर्भ में दिया है सहजीविता को। और हालाँकि जो डी बेरी ने शब्द का प्रयोग किया है, जहाँ पर वो इस संदर्भ में किया है कि जो प्रजातियाँ हैं वो एक दूसरे से लाभान्वित होती हैं, और ओडम ने जो है इस संदर्भ में पॉजिटिव और नेगेटिव इंटरेक्शन को काम में लिया। जैसा कि आप देख सकते हैं कि Biotic Interactions जो है यहाँ पर दो प्रकार की होती हैं, इसमें से पहली है पॉजिटिव और दूसरी है नेगेटिव, अर्थात धनात्मक और नकारात्मक पारस्परिक क्रियाएँ। धनात्मक जो पारस्परिक क्रियाएँ हैं या जो पहली वाली जो कैटेगरी है पॉजिटिव, उसका मतलब है कि जहाँ पर किसी न किसी स्पीसीज को लाभ होता है तो वो पॉजिटिव टाइप में जो है रखी जाती हैं, और जब नुकसान किसी को होता है तो वो जो है नेगेटिव टाइप की इंटरेक्शन जो है वो कही जाती हैं। पॉजिटिव जो है इसमें किसी को नुकसान नहीं होता है, चाहे फ़ायदा हो या नहीं हो, लेकिन नेगेटिव वाली में जो है किसी एक प्रजाति को, चाहे वो पेड़ पौधा हो सकता है चाहे वो कोई जीव जंतु हो सकता है, उसको नुकसान होता है। तो यदि हम आगे देखें तो क्लार्क के अनुसार सजीवों के बीच में होने वाली जो इंटरेक्शन है उसमें जब दोनों जीव लाभान्वित होते हैं तो इसे हम सहजीवन कहते हैं। और साथ में इन्होंने एक दूसरा टर्म जो दिया है वो दिया है एंटागोनिज्म, कि जब पारस्परिक क्रिया में कम से कम किसी एक सजीव को नुकसान पहुंचता है तो इसे हम कहते हैं विरोध या एंटागोनिज्म कहा जाता है। और प्रकृति में जो है ये दोनों ही चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, सहजीवन भी देखने को मिलता है और एंटागोनिज्म भी देखने को मिलता है, क्योंकि प्रकृति में संघर्ष जो है वो प्रत्येक जीव जंतु को, पेड़ पौधों को करना होता है जीवन जीने के लिए। तो ऐसे में दोनों ही प्रकार की जो हमें इंटरेक्शंस हैं वो दिखाई देती हैं। और इसका जो क्लासिफिकेशन यदि हम देखें तो हस्केल और बर्कहोल्डर ने जो इनका एक तरीके से कहें कि क्लासिफिकेशन जो दिया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उन्होंने किस तरीके से इन इंटरेक्शंस को जो है डिवाइड किया है।
मोटे तौर पर यदि हम देखें तो आपको अभी बताया ही था कि किस तरीके से दो प्रकार की जो है इंटरेक्शन पाई जाती हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, जो कि ओडम ने बताया था। तो ऐसे में अब यहाँ पर हम हस्केल और बर्कहोल्टर का देखें तो उन्होंने इन दो टाइप्स को आगे जाकर के कई प्रकार में डिवाइड किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कॉम्बिनेशन जो है होता है। इनको हम जीरो और प्लस इस तरीके से दर्शा सकते हैं और माइनस से दर्शा सकते हैं, जहाँ पर जीरो का मतलब एक तरीके से कहें कि कोई महत्वपूर्ण पारस्परिक क्रिया नहीं होती, अर्थात अप्रभावित, और प्लस का मीन्स यहाँ पर होगा कि समष्टि लाभान्वित होती है, और माइनस जो जो चिन्ह है उसका मतलब होता है कि नुकसान होता है। तो यदि हम इसमें देखें तो आप यहाँ पर कई प्रकार देखेंगे इंटरेक्शंस के, जिसमें से पहला है आपका तटस्थता या न्यूट्रलिज्म, जहाँ पर किसी को जो है कोई भी कह सकते हैं कि प्रभावित नहीं करता है, तटस्थ रहती हैं दोनों जातियाँ, या कहें कि हम एक तरीके से वो न्यूट्रल रहती हैं, उदासीन रहती हैं। तो जब दोनों समष्टियाँ एक दूसरे को प्रभावित नहीं करती हैं तो ऐसा संबंध जो है वो कहलाता है आपका न्यूट्रलिज्म कहलाता है, जहाँ पर दोनों ही स्पीसीज एक दूसरे से तटस्थ रहती हैं, किसी प्रकार से प्रभावित नहीं करती हैं। दूसरा यदि हम देखें तो ये भी जो है नेगेटिव का एग्जाम्पल है, जिसको हम कंपटीशन या स्पर्धा के नाम से जानते हैं, और नाम से ही इसका हम अर्थ समझ सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, कंपटीशन या स्पर्धा जो है हमें जीवन में देखने को मिलती है और साथ में जो है प्रकृति के अंदर भी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जो स्पर्धा के अंदर यानी हम देखें तो जो कोई भी दो पॉपुलेशन होती हैं वो एक दूसरे की जो है वृद्धि को या जीवन चक्र को प्रभावित करती हैं। अब इसमें भी दो प्रकार हो सकते हैं, एक डायरेक्ट इंटरेक्शन हो सकती है, जैसे कि जिसमें पॉपुलेशन एक दूसरे की वृद्धि को रोकेगी, और दूसरी जो है वो रिसोर्स यूज टाइप के आधार पर हो सकती है, जहाँ पर संसाधन यदि सीमित हो गए हैं तब जाकर के दोनों समष्टियाँ एक दूसरे की वृद्धि को रोकने का प्रयास करती हैं। तो स्पर्धा जो है वो बहुत सारी चीज़ों के लिए देखने को मिल सकती है, चाहे वो भोजन के लिए मिल सकती है, आश्रय के लिए स्पर्धा हो सकती है, या अन्य किसी चीज़ के लिए कंपटीशन देखने को मिल सकता है, अपनी संख्या बढ़ाने के लिए कंपटीशन हो सकता है किसी भी जाति के द्वारा। स्पर्धा को हम दूसरे शब्दों में एक तरीके से ऐसा भी कह सकते हैं कि जहाँ पर जीवन जीने के लिए जो है एक होड़ होती है, तो उस समय ये स्पर्धा हमें देखने को मिलती है। तीसरी जो टाइप है हमें वो देखने को मिलेगी अभोजिता या एमेंसलिज्म।
अभोजिता या अमेंसलिज्म जो है, इसमें एक समष्टि की जो वृद्धि है वो रुक जाती है या नकारात्मक रूप से प्रभावित होती है और दूसरी पर जो है समष्टि पर कोई प्रभाव हमें यहाँ देखने को नहीं मिलता। तो इस प्रकार का संबंध जो है वो अमेंसलिज्म या अभोजिता कहलाता है। यदि हम इसमें नेक्स्ट टाइप देखें तो वो है कमेंसलिज्म का या सहभोजिता का, जिसमें सहभोजिता में यदि हम देखें तो एक समष्टि जो होती है यहाँ पर वो लाभान्वित होती है, हालांकि पॉजिटिव टाइप की इंटरेक्शन है सहभोजिता, और दूसरी जो है यहाँ पर वो अप्रभावित रहेगी, इसलिए यहाँ पर प्लस और जीरो का निशान जो है वो यूज में लिया गया है। और एक को जो है किसी प्रकार की लाभ या हानि नहीं होती, जबकि दूसरी जो है वो लाभ में रहती है। तो ऐसा संबंध कहलाता है हमारा कमेंसलिज्म या सहभोजिता। नेक्स्ट यदि हम देखें तो नेक्स्ट जो है आपका परजीविता। परजीविता या पैरासिटिज्म जो है वो ऐसा एक इंटरेक्शन का टाइप है जिसमें एक जाति जो है वो लाभान्वित होती है और दूसरी जो है वो कहें कि नुकसान में होती है। परजीविता या पैरासिटिज्म एक ऐसा संबंध होता है जिसमें एक कोई भी सजीव दूसरे सजीव पर परजीवी के रूप में जो है मिलता है, अर्थात वो अपने भोजन के लिए, आश्रय के लिए दूसरे जीव के ऊपर रहता है या उसके शरीर के अंदर रह सकता है, बाहर रह सकता है, जिसके आधार पर हम अंतः परजीवी, बाह्य परजीवी उनको बोलते हैं। एक्टो एंडो पैरासाइट्स आपने नाम सुना ही होगा। तो परजीविता जो संबंध है उसमें जो परजीवी होगा वो पैरासाइट जो होगा वो हमेशा लाभान्वित रहता है और जो होस्ट जिसके ऊपर वो परजीवी पाया जाता है वो लॉस में रहता है। तो ये संबंध जो है हमें देखने को मिल जाता है। पादपों में भी जो है देखने को मिलेगा। बहुत सारे कवकों के आपने नाम सुने होंगे जो परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। जंतु भी आपने बहुत सारे कृमियों के नाम सुने होंगे जो कि अन्य जंतुओं के ऊपर परजीवी के रूप में उपस्थित होते हैं या उनके शरीर के अंदर भी उपस्थित हो सकते हैं, बाहर भी रह सकते हैं। उनमें से जोंक एक बहुत ही सामान्य सा उदाहरण आप ले सकते हैं। नेक्स्ट जो इंटरेक्शन का टाइप है वो है प्रीडेशन या परभक्षिता। परभक्षिता जैसा कि हम देखते हैं प्रकृति में बहुत ही कॉमन तरीके से हमें देखने को मिलती है। परभक्षिता नाम से ही अर्थ समझ में आ जाता है कि दूसरे को जब कोई जीव भक्षण करता है अपने भोजन के लिए तो उस कंडीशन को हम कहते हैं प्रीडेशन या परभक्षिता। परभक्षिता में हम देख सकते हैं कि एक जो स्पीसीज है वो लाभान्वित होती है और दूसरी जो है नुकसान में होती है, क्योंकि जो यहाँ पर शिकार बनाया जा रहा है उसकी मृत्यु हो जाती है, वो नष्ट हो जाता है, तो ऐसे में वो नुकसान में है और जो उस शिकार को खा रहा है, जो शिकारी है, प्रेडेटर है, वो यहाँ पर बेनिफिट में रहता है। तो ये हमें जो है बहुत सारे उदाहरणों में देखने को मिलती है, जैसे कि टाइगर, लॉयन, ये सभी जो आपके परभक्षी हैं ये दूसरे प्राणी को मार करके खाते हैं। या हम यदि और भी पादपों में देख सकते हैं, बहुत सारे कीटभक्षी जो पादप हैं वो कई विशेषकर कीटों को मार करके खाते हैं। तो ये जो है सभी परभक्षिता के उदाहरण हैं। इसी प्रकार जो है यहाँ पर नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है प्राक संयोगिता या जिसको हम प्रोटोकोऑपरेशन कहते हैं। तो इसमें जो है देखें हम प्राक संयोगिता में या प्रोटोकोऑपरेशन में दोनों समष्टियां जो हैं वो लाभदायक स्थिति में रहती हैं, पारस्परिक क्रिया लाभदायक प्रकार की है। और लेकिन यहाँ पर जो है ये जो संबंध है वो जीवन जीने के लिए ज़रूरी नहीं होता, अर्थात ये जो है ऑब्लिगेटरी नहीं होता। फेवरेबल हालांकि कंडीशन दोनों के लिए होती है, लेकिन जीवन जीने के लिए ये कह सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है इस प्रकार का संबंध बनाना, वो अलग-अलग भी जो है काम चला सकते हैं। और नेक्स्ट जो कैटेगरी है हमारी सहउपकारिता म्यूचुअलिज्म, इसमें हालांकि दोनों ही जो भाग लेने वाले हैं उनको दोनों को ही लाभ होगा, लेकिन ये जो संबंध है वो ऑब्लिगेटरी होता है, अर्थात ये जो है वो आवश्यक होता है, अविकल्पी होता है, जिसकी कह सकते हैं कि जीवन जीने में कठिनाई आ सकती है यदि ये संबंध नहीं हो उन सजीवों के बीच में। जैसे कि हम देखते हैं कि लाइकेंस वगैरह को हम देखते हैं। तो अभी हम जो है यहाँ पर इस वीडियो के अंदर नेगेटिव इंटरेक्शंस की डिटेल में चर्चा करेंगे। हालांकि हमने यहाँ पर लगभग लगभग सभी को एक संक्षिप्त में समझ लिया है, लेकिन नेगेटिव इंटरेक्शंस की जो है यहाँ पर हम अभी डिटेल में चर्चा करेंगे। पॉजिटिव इंटरेक्शंस के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। यहाँ पर हम नेगेटिव को समझ लेते हैं। तो जैसा कि आप जानते ही हैं, नेगेटिव इंटरेक्शंस में जो है किसी न किसी प्लांट या एनिमल की स्पीसीज को किसी न किसी रूप में नुकसान होता है और इसीलिए इन इंटरेक्शंस को जो है नेगेटिव इंटरेक्शंस कहा जाता है, या नकारात्मक या ऋणात्मक पारस्परिक क्रियाएं जो है इनको कहा जाता है।
और इसको कई बार विरोध या एंटागोनिज्म की संज्ञा भी जो है दी जाती है और इनको हम इस प्रकार मुख्य तौर पर तीन से चार कैटेगरी में जो है डिवाइड कर सकते हैं और जिसमें से पहली जो हमारी कैटेगरी आती है वो है शोषण की या एक्सप्लॉयटेशन की। शोषण या एक्सप्लॉयटेशन, जैसा कि हमें इसका अर्थ नाम से ही समझ में आ रहा है कि जब कोई भी पादप या जंतु की स्पीसीज जाति किसी दूसरी स्पीसीज का शोषण करती है अपने भोजन के लिए या आवास के लिए या अन्य चीज़ों के लिए, तो ऐसी जो इंटरेक्शंस है वो कहलाती है शोषण या एक्सप्लॉयटेशन कहलाती है। अब इसमें जो है दो कैटेगरी हो सकती हैं वैसे तो, जिसमें ये जो शोषण है वो हो सकता है एक तो शेल्टर के लिए, या हम कहें कि ये शोषण है आपका वो आश्रय के लिए हो सकता है, और दूसरा जो है वो हो सकता है आपका भोजन के लिए। तो आश्रय के लिए भी जो है हमें या शेल्टर के लिए भी हमें जो है शोषण देखने को मिलता है। जैसे कि आपने देखा होगा कई पक्षियों को, जैसे कि हम कुकू बर्ड की बात करते हैं या काउ बर्ड की बात करते हैं, तो ये जो पक्षी हैं वो अपने लिए जो है घोंसले का निर्माण जो है ये नहीं करते, क्योंकि ये जो हैं वो दूसरे जाति के जो पक्षी हैं उनके घोंसलों में अंडे दे देते हैं और उन्हें वहाँ से भगा देते हैं इस तरीके से। तो ये जो शोषण हमें देखने को मिलता है वो मिलता है शेल्टर के आधार पर। और दूसरी जो कैटेगरी है वो होती है आपकी फूड के संदर्भ में या भोजन के लिए शोषण, जो कि बहुत ही कॉमन है। तो फूड के लिए शोषण में जो है यहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरीके से एक प्राणी भोजन करने के लिए दूसरे प्राणी को नकारात्मक तरीके से नुकसान पहुंचाता है, चाहे वो उससे पोषण लेने के संदर्भ में हो जीवित रखते हुए, चाहे उसको मारकर खाने के संदर्भ में हो। और इसी आधार पर इसमें दो कैटेगरियां हैं। इसमें से पहली जो कैटेगरी है आपकी वो है पैरासाइट की या परजीवी की, और दूसरी जो कैटेगरी है या दूसरे प्रकार का जो शोषण है वो है आपका परभक्षण। पहले इनको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। जैसा कि आप पहली कैटेगरी को देख पा रहे हैं, परजीवी। पर का मतलब दूसरा या और जीवी का मतलब जीवित जो है रहने के लिए। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि परजीवी या पैरासाइट एक ऐसा संबंध है, या इसको हम पैरासिटिज्म जो है कहना उपयुक्त रहेगा, परजीविता कहेंगे इसको, परजीविता।
पैरासिटिज्म। तो परजीविता या पैरासिटिज्म जो है इस प्रकार का संबंध है जिसमें कोई भी जो सजीव है वो अपना पोषण प्रदान प्राप्त करने के लिए दूसरा जो उसका सहभागी होता है उस पर डिपेंडेंट रहता है। तो इस प्रकार का जो संबंध है वो कहलाता है पैरासिटिज्म या परजीविता। इस पैरासिटिज्म या परजीविता में जो है उस पैरासाइट का जो टारगेट है वो कभी भी होस्ट को मारने का नहीं रहता है, वरन उससे एक लंबे समय तक अपना भोजन प्राप्त करने का होता है। वो उसे नष्ट नहीं करता है। हालाँकि एक लंबे समय के बाद हो सकता है कि जो होस्ट है उसकी मृत्यु हो जाए, जैसे कि हम देखते हैं कई सारे फंगल इन्फेक्शंस के अंदर। लेकिन ये जो कार्य है वो बिल्कुल ही ऐसा नहीं है कि कम समय में हो परजीवी वाले मामले में। तो इसमें परजीवी में जैसा कि हम समझ ही सकते हैं आसानी से कि एक जो सजीव है या जो परजीवी जीव है अपने जीवन यापन के लिए दूसरे सजीव या जो है, जो कि पौधा हो सकता है, जंतु होता है, उस पर निर्भर होता है। अब ये जो संबंध है वो दो प्रकार का हो सकता है, जिसमें पहला है आपका ऑब्लिगेट और दूसरा है आपका फैकल्टेटिव पैरासाइट। ऑब्लिगेट पैरासाइट ऐसे पैरासाइट होते हैं जिसके अंदर जो है परपोषी उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में उस जीव की मृत्यु हो जाती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि इन दोनों का मिलना ज़रूरी होता है। कोई भी जो आपका परजीवी है या पैरासाइट है वो होस्ट की उपस्थिति में ही जीवित रह पाता है। जैसे कि आपने एल्बुगो का नाम तो सुन ही रखा होगा, जो कि white rust of crucifer disease उत्पन्न करती है। तो ऐसे में ये जो कवक है वो सरसों के पौधे के बिना जीवित नहीं रह पाएगी और ये सरसों के पौधे पर परजीवी के रूप में जो कवक है ये पाया जाता है। और दूसरा जो संबंध हमें देखने को मिलता है, दूसरा टाइप जो देखने को मिलता है वो मिलता है फैकल्टेटिव पैरासाइट का, जिसको कि हम कह सकते हैं कि ये जो है यहाँ पर अस्टिलागो जो है इसका उदाहरण देखने को मिलता है फैकल्टेटिव। और यहाँ पर जो मैं की बात कर रहा था अभी कि ये जो संबंध है वो विकल्पी टाइप का है, अर्थात यहाँ पर ये जो कवक हैं वो इसकी अनुपस्थिति में भी, अर्थात जो इनका होस्ट प्लांट है उसकी अनुपस्थिति में भी जो है ये जीवित रह सकते हैं। बहुत सारे कवक हमें इस तरीके के देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि अस्टिलागो, टेफ्राइना, अल्टरनेरिया की बहुत सारी स्पीसी ये जो है हमें फैकल्टेटिव पैरासाइट्स के रूप में देखने को मिल जाती हैं। अब यदि हम पादपों में बात करें, विशेष करके जो है हमारे जो एंजियोस्पर्म प्लांट्स हैं उनमें बहुत सारे प्लांट्स हमें इस तरीके से देखने को मिल जाते हैं जो पैरासाइट्स के रूप में देखने को मिलते हैं। हालांकि इसमें कई सारी कैटेगरी हैं, देखिए, जिसमें एक है टोटल स्टेम पैरासाइट की, इनको हम पूर्णतः स्तंभ परजीवी कहते हैं। और ये जो पादप हैं आपके वो पूर्णतः अन्य पादपों के स्तंभ पर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं और विशेष जो संरचनाएं होती हैं हॉस्टोरिया, इन हॉस्टोरिया को इनके तने के अंदर प्रवेश करा देते हैं, होस्ट प्लांट के तने के अंदर, और वहाँ से जो है अपना पोषण ये लेते रहते हैं। और इसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण हमें देखने को मिलता है कस्कुटा के रूप में, जिसको हम अमरबेल के नाम से जानते हैं, साथ ही कैसाइथा के रूप में। तो ये जो अमरबेल है, जिस पादप पर आपने देखा होगा कि चिपक जाती है, उससे अपना पोषण लेती रहती है और उसके तने के अंदर अपने चूसकांकों की सहायता से ये पोषण लेती है। ठीक इसी तरीके से जो है आंशिक स्तंभ परजीवी भी देखे जाते हैं, जैसे कि आप यह देख सकते हैं कि विस्कस जो एल्बम है वो ओक ट्रीज पर partial stem partial stem parasite के रूप में पाया जाता है। इसके अलावा लोरेंथस लोंगीफेरस भी जो है आम पर हमें देखने को मिलेगा। हालांकि इन पादपों में छोटी पत्तियां पाई जाती हैं और लेकिन इन पादपों की जड़ों का संबंध जो है सीधे तौर पर नीचे से नहीं होता है। तो ये जो, जो पार्टियल स्टेम पैरासाइट्स होते हैं वो स्तंभ से जो है आंशिक तौर पर अपना पोषण लेते रहते हैं। फिर इसी तरीके से रूट पैरासाइट भी होते हैं जो कि जड़ों से, दूसरे पादप की जड़ों से जो है वो अपना पोषण प्राप्त करते हैं। अब इसमें दो कैटेगरी आती हैं, टोटल रूट पैरासाइट की और दूसरी होती है पार्शियल रूट पैरासाइट की। पहले का आप देख सकते हैं कि बेलेनोफोरा, रेफ्लेशिया आदि इस तरीके के जो हैं वो टोटल रूट पैरासाइट के उदाहरण हैं जो कि अन्य पौधे की जड़ों पर पूर्णतया निर्भर रहते हैं। और ये जो पादप हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। सोलेनेशी कुल का पादप जैसे कि ओरोबैंकी देखने को मिल, सोलेनेशी कुल के पादपों पर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि ओरोबैंकी जो है वो बैंगन की मूल पर जो है परजीवी के रूप में पाया जाता है। ठीक इसी प्रकार यदि हम देखें तो आंशिक जो रूट परजीवी हैं या पार्शियल रूट जो परजीवी हैं उसका उदाहरण एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है सेंटमम एल्बम या चंदन, जो कि दूसरे पौधों की जड़ों से जो है वो पोषण लेता है। तो इस प्रकार आपने यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से पौधे जो हैं वो पैरासाइट हो सकते हैं। एक दूसरी जो कैटेगरी इसी में आती है शोषण के अंतर्गत, वो आती है परभक्षण की या प्रीडेशन की। तो प्रीडेशन या परभक्षण में जो है एक सजीव दूसरे सजीव को मार करके खाता है। बहुत सारे हम प्राणी इस तरीके के देखते हैं, जो मांसाहारी प्राणी हैं वो इसी कैटेगरी में आते हैं, कार्निवोर्स जिनको हम कहते हैं, जो कि दूसरे सजीव को मार करके खाते हैं। और पादप में भी इस तरह की कैटेगरी पाई जाती है, विशेषकर इंसेक्टिवोरस टाइप के जो पादप होते हैं वो दूसरे जो आपके कीट हैं उनको अपने पोषण के लिए मार करके खाते हैं। और जैसा कि आप जान जानते ही हैं, घटपर्ण या नेपेंथिस प्लांट है, ड्रोसेरा है, ब्लैडरवर्ट है, डायोनिया है, इस तरीके के जो प्लांट हैं वो इंसेक्टिवोरस में आते हैं। और साथ ही साथ शाकाहारी जो प्राणी हैं वो भी पौधों का भक्षण करते हैं। खरगोश, हिरण, इस तरीके के जो ये सभी प्राणी हैं वो पौधों को अपने भोजन के लिए जो है काम में लेते हैं। तो ये जो कैटेगरी है वो प्रेडिशन के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट प्रकार की जो हमारी इंटरेक्शन नेगेटिव टाइप की वो है एंटीबायोसिस या प्रतिजैविता जिसे हम कहते हैं। तो प्रतिजीविता या एंटीबायोसिस एक ऐसी कंडीशन है कि जिसमें से कोई भी जो दोनों जो सहभागी सजीव हैं उनमें से लाभान्वित नहीं होता, लेकिन इसमें एक जो सहभागी होता है वो कुछ रासायनिक पदार्थों का कहेंगी स्राव करता है और जिसकी वजह से दूसरे की जो वृद्धि है वो पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से जो है रुक जाती है और कई बार जो है गंभीर अवस्था में उसकी मृत्यु भी जो है देखने को मिल जा, मिलती है। तो ऐसी जो कंडीशन है वो कहलाती है एंटीबायोसिस, या इसको हम यदि नाम से भी समझें तो अर्थात जीवन के खिलाफ जो है होती है एंटीबायोसिस, अर्थात दूसरे को जीवित नहीं रहने देना। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं प्रतिजीविता को, जिसमें कि दूसरे का जीवन जो है वो खतरे में डाल दिया जाता है किन्हीं विशेष केमिकल्स के स्राव के द्वारा। और आपने एंटीबायोटिक्स का नाम तो सुना ही होगा, जो कि बहुत सारे सूक्ष्म जीव के द्वारा स्रावित किए जाते हैं और अन्य जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या अन्य जो प्राणी उनकी मृत्यु का कारण बनते हैं। जैसे कि माइक्रोसिस्टिस की हम बात करें तो माइक्रोसिस्टिस जो है वो एक हाइड्रोक्सी एमाइन टाइप का जो केमिकल है वो जल की सतह में जो है एक तरीके से टॉक्सिक जो सबस्टेंस है इनका स्राव करती है और जहाँ मछलियाँ और अन्य जो जलीय प्राणु होते हैं उनकी मृत्यु से इस हाइड्रोक्सिल एमाइन की वजह से हो जाती है। इसी प्रकार क्लोरेला वल्गेरिस की बात करें तो वो भी जो है ऐसे रासायनिक पदार्थों को स्राव करती है जिसकी कारण डायटम्स वगैरह की वृद्धि रुक जाती है। तो इस प्रकार का संबंध जो है, जहाँ पर केमिकल्स के थ्रू किसी दूसरी स्पीसीज की वृद्धि को रोका जाता है, नष्ट किया जाता है किसी दूसरे एनिमल को, तो वो कहलाती है आपकी एंटीबायोसिस। तीसरे प्रकार की जो नेगेटिव इंटरेक्शन है वो है कंपटीशन की या प्रतिस्पर्धा की। कंपटीशन या प्रतिस्पर्धा की बात करें तो जब कंपटीशन, जैसा कि हम जानते ही हैं, जिसको हम होड़ कह सकते हैं एक तरीके से जीवन जीने के लिए, तो यहाँ पर जो है इस प्रकार की पारस्परिक क्रिया में जो सजीव हैं, चाहे वो पेड़ पौधे हैं चाहे जंतु हैं, वो अपने जीवन को सफल और सुचारू रूप से चलाने के लिए, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए प्रयास करते हैं और ये जो प्रयास है वो ही बदल जाता है आपके कंपटीशन में। अर्थात कंपटीशन का मतलब ये हो गया कि जीवन जीने के लिए जो विभिन्न प्रकार के संसाधन हैं उनका उपयोग करने का जो प्रयास है वो प्रतिस्पर्धा कहलाती है कि कौन जो है ज़्यादा से ज़्यादा इन संसाधनों का उपयोग कर सकता है। यहाँ पर संसाधनों का जो अर्थ है वो है भोजन या फिर आश्रय या किन्हीं विशेष प्रकार के जो जल या अन्य मिनरल्स ई हो सकते हैं। अब ये जो प्रतिस्पर्धा है वो भी दो प्रकार की हमें देखने को मिलती है, इंटरस्पेसिफिक और इंटरस्पेसिफिक, अर्थात स्वजातीय, जब एक ही प्रजाति के जंतुओं और पौधों के बीच में ही प्रतिस्पर्धा देखने को मिलेगी तो उसे इंटरस्पेसिफिक कहेंगे, और इंटरस्पेसिफिक कहेंगे जब अलग-अलग प्रजाति के सदस्यों के बीच में देखने को मिलती है। अब ये जो है पेड़ पौधे भी हो सकते हैं और जीव जंतु भी हो सकते हैं, और प्रकृति में हमें ये स्पर्धा जो है सामान्य रूप से जो है देखने को मिल जाती है, कहीं भी जो है हम इसको आसानी से देख सकते हैं। इस संदर्भ में जो है प्रतिस्पर्धा के संदर्भ में जो गॉस का सिद्धांत है, जिसे हम गॉस का प्रतिस्पर्धा के निष्कासन सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं, वो भी यहाँ हम डिटेल में इसको समझने के लिए ले सकते हैं, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि किस तरीके से दो प्रजातियों के बीच में प्रतिस्पर्धा जो है पाई जाती है और एक प्रकार की यदि आवश्यकताएं हैं तो उसमें से एक स्पीसीज जो है समाप्त हो जाती है। अब यहाँ पर एक ही प्रकार जो है जो है एक अन्य प्रकार की और हमें प्रतिस्पर्धा की बात कर लेते हैं, जिसमें हम एलिलोपैथी का यहाँ पर जिक्र करेंगे। एलिलोपैथी जो है एक ऐसी घटना है जिसमें कोई पादप जो है दूसरे पादप को नुकसान पहुँचाने के लिए खतरनाक केमिकल्स का या रासायनिक पदार्थों को मृदा में स्रावित कर देता है। और ये जो एलिलोपैथी टर्म है वो इसका जो मतलब है वो यही है कि जिसमें म्यूचुअल हार्म या म्यूचुअल सफरिंग्स जो है एक तरीके से रहती है, जिसमें एक कोई भी पादप जाति दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए ऐसे केमिकल्स का, ऐसे रासायनिक पदार्थों का स्राव करती है जिससे कि दूसरे जो है प्रभावित होते हैं, नकारात्मक रूप से नष्ट हो जाते हैं। हैंस मोलिश ने जो है ये शब्द एलिलोपैथी दिया था।
एक परिभाषा यहाँ पर आप देख सकते हैं एलिलोपैथी की कि allelopathy as any direct और इनडायरेक्ट पॉजिटिव और negative effect of any one plant on the other through the release of chemicals into the environment. कहने का मतलब है कि ये एक ऐसी पॉजिटिव या नेगेटिव इफेक्ट है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके का, जिसमें एक जो कोई भी प्लांट स्पीसीज है वो केमिकल्स के थ्रू जो है प्रभावित करती है दूसरी को। और ये हमें देखने को मिल जाएगी एरिस्टिडा ओलिगोकैंथा के अंदर, जो कि अपनी जड़ों से निकलने वाले फिनोलिक रसायनों के कारण नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले सूक्ष्मजीवों की वृद्धि को अवरुद्ध कर देते हैं। तो ये तो है एलिलोपैथी। और ऐसे केमिकल जो कि इस एलिलोपैथी को करने के लिए काम में लिए जाते हैं उनको हम एलिलो रसायन या एलिलोकेमिकल्स कहते हैं। तो ये एलिलोपैथी जो है हमें पादपों में देखने को मिलती है और ये भी एक प्रकार की नेगेटिव इंटरेक्शन है, जिसमें एक तो जो है वो दूसरे को नकारात्मक तरीके से प्रभावित करता है। तो दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही, जिसमें हमने बात करी यहाँ पर बायोटिक इंटरेक्शंस के बारे में और थोड़ी डिटेल में चर्चा करी नेगेटिव बायोटिक इंटरेक्शंस के बारे में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। Thank you.